Hello friends, welcome back to my channel. तो चलिए आज हम बहुत ही टेस्टी मुँह में घुल जाने वाला हलवा बनाते हैं, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी है। जिसका हम छोटा सा पहले एक क्लिप देख लेते हैं, उसके बाद पूरा हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद तो लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना। देखिए आज हम बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ईजी स्टेप में हलवा बनाएँगे, जो कि बहुत ही दानेदार बनता है। suji ka halwa है, बट कुछ हम अलग तरीके से बनाएँगे जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा, बहुत ही अच्छा टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो पसंद तो लाइक करना। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हम एक कटोरी यहाँ पे सूजी ले लेंगे। यहाँ पे हमें ज़्यादा मोटी वाली सूजी नहीं लेना है, थोड़ी जो बारीक होती है वही वाली सूजी ले लेना है। और उसी कटोरी से एक कटोरी हम काउ मिल्क ले लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें रूम टेम्परेचर का ही मिल्क लेना है, जो पहले से बॉईल किया हुआ हो वाला मिल्क लेना है। अब देखिए इसे हम अच्छे तरीके से सूजी के साथ ऐसे घोल तैयार कर लेंगे, सिंपल से इसे मिक्स कर लेंगे। इसे हम भिगो के 10 मिनट के लिए रख देंगे। अब चलिए हम एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें मोटे तले की कढ़ाई लेना है। अब इसमें हम एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। जब हमारा घी अच्छे तरीके से थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा, फिर इसमें हम जो सूजी को भिगो कर रखे उसे डाल देंगे। देखिए हमें घी को एकदम बढ़िया तरीके से गर्म नहीं करना है, बस इसे मेल्ट होने तक गर्म कर लेना है। और ये देखिए सूजी भी हमारा अच्छे तरीके से दूध में, सूजी भी हमारा दूध को ऑब्जर्व कर लिया है। अब इसे हम थोड़ा थोड़ा करके स्पून के हेल्प से डालते जाएँगे।
देखिए हमने सूजी के सारे, सूजी जो दूध में भिगो कर रखा था ना, सारे को हमने डाल दिया है। अब इसे हम हल्के हाथों से इसे कलछी के हेल्प से इसे मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें कलछी से ही मिक्स करना है, स्पैचुला नहीं लेना है, जिससे कि बहुत ही अच्छे मतलब थोड़े थोड़े गांठ मतलब लम्स हो जाते हैं ना, अच्छे से ठीक हो जाते हैं ऐसे कलछी के हेल्प से अगर इसे मिक्स करते हैं तो। अब चलिए हम एक साइड में चाशनी बना लेते हैं। हमने जिस कटोरी से मिल्क लिया था उसी सेम कटोरी से हमने एक कटोरी पानी ले लिया है। अब इसमें हम एक कटोरी थोड़ा मतलब थोड़ा उससे ज़्यादा शक्कर डाल देंगे और इसे हम घुलने तक पका लेंगे। अब थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे। आप यहाँ पे अगर आपको थोड़ा सा केसर डालना हो तो केसर डाल सकते हैं या फिर इलायची भी डाल सकते हैं, अगर आपको इलायची का फ्लेवर अच्छा लगता हो तो। देखिए अभी सूजी को भूनते हुए अभी सिर्फ तीन से चार मिनट हुआ है। सूजी देखिए हमारे कितना अच्छे तरीके से मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से भुन गया है। बट अभी हमारा सूजी अच्छे तरीके से भुना नहीं है, मतलब लास्ट प्रोसेस नहीं है ये, अभी और इसे हमें भुनना है। देखिए हम कलछी के हेल्प से इसमें जो भी गुठलियाँ पड़ रही हैं ना उसे ठीक करते जाएंगे। और इधर साइड में हमारा चाशनी भी बन रहा है। बस इसे एक उबाल आने तक ही, एक बॉयल आने तक हमें चाशनी को बना लेना है। एक तार की ही चाशनी बनाना है फ्रेंड्स यहाँ पे हमें। बस हमारे जब शक्कर उबल जाएगा हमारा चाशनी बन के तैयार है। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और फ्रेंड्स हम पूरे ये सूजी को भूनने वाला प्रोसेस स्लो फ्लेम पे करेंगे, जिससे कि सूजी हमारा बहुत ही दानेदार और बहुत ही अच्छे तरीके से भुनेगा, जो बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहेगा। और खा ऐसे आप स्लो फ्लेम पे भूनते हैं भीगा हुआ सूजी दूध में, तो इस ये वाला suji ka halwa बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तब पूरे प्रोसेस को स्लो फ्लेम पे ही करें। और देखिए हम इसकी जो भी गुठलियाँ हो रही है उसे कलछी के हेल्प से ठीक करते जाएंगे। ऐसे हल्के हल्के हाथों से थोड़ा सा मसलेंगे तो ठीक हो जाएगा।
देखिए इसकी साइड साइड से भी जो भी मतलब थोड़े थोड़े से जो सूजी लगे उसे अच्छे से निक, अच्छे से मतलब निकाल लेंगे और बहुत बढ़िया तरीके से इसे भुनना है फ्रेंड्स। भुनने में आप बिल्कुल भी मतलब जल्दीबाजी नहीं करें, नहीं तो अच्छा बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा हमारा हलवा। इसे स्लो फ्लेम पे ही अच्छे से भुनना है, जिससे कि जो इसका इतना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, इसलिए हमें इसे स्लो फ्लेम पे ही भुनना है। देखिए फ्रेंड्स, आप इसका आफ्टर बिफोर वीडियो देख सकते हैं। अभी देखिए कितने अच्छे तरीके से भुन गए, लेकिन अभी और इसे भुनना है हमें, क्योंकि हमने इसे दूध में अच्छे से भिगो के रखा था, उसलिए थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस है, बट बहुत ही अच्छा लगता है इस टाइप का अगर बनाते हैं हलवा तो। और अगर आप इसे स्टोर करके रखना चाहते हैं तो इसी स्टेज में जब बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा सूजी भुन जाएगा तो आप इसे स्टोर करके एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं और पाँच से चार दिनों तक यूज़ कर सकते हैं। इसे फ्रिज में आप एयर टाइट कंटेनर में रख के चार से पाँच दिनों तक खा सकते हैं। ऐसी थोड़ा सा इसे चाशनी बनाए और डाल के इंजॉय कर सकते हैं जब भी आपको मतलब खाने का कुछ मीठा मन करे तो। देखिए दानेदार हमारा सूजी अच्छे तरीके से भुन गया है। अगर आपके पास ज़्यादा मोटा सूजी हो तो इसे आप एक बार मिक्सी में पीस लें तो थोड़ा सा बारीक हो जाएगा, जिसका हलवा बहुत ही अच्छा बनता है। यहाँ पर हमारा मीडियम टाइप का सूजी था, इसलिए हमें नहीं पीसा है। हमें यहाँ पे मीडियम टाइप का ही सूजी लेना है। अब देखिए हमारा चाशनी भी अच्छे से बॉयल हो गया है। और यहाँ पर फ्रेंड्स हमने फूड कलर डाला है, जिससे कि इसका कलर बहुत ही बढ़िया आता है। अगर आप छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो फूड कलर पर स्किप कर सकते हैं।
देखिए कितने अच्छे तरीके से हमारा सूजी भुन गया है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, ऐसे हमें इसे ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेना है। भुनने में फ्रेंड्स हमें बिल्कुल भी थोड़ी सी भी कंजूसी नहीं करना है, जल्दीबाजी नहीं करना है। इसे अच्छे से थोड़ा टाइम लेकर बहुत ही बढ़िया तरीके से स्लो फ्लेम पे भुनना है, जिससे कि ये suji ka halwa का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। आप एक बार बनाइए, खाइए और मेरे साथ कमेंट्स में शेयर करिए कैसा लगा आपको आज का रेसिपी, ये सूजी का इस टाइप से हलवा। आप एक बार बनाएंगे तो ऐसा मतलब जब भी आप suji ka halwa बनाएंगे ऐसे ही बनाएंगे, इतना अच्छा बनता है। और फ्रेंड्स आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो वॉच कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कर दीजिए, जिससे कि उनको भी बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी देखने को खाने को मिलेगी। तो अभी से जल्दी से फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिए। देखिए स्लो फ्लेम पे ही हमने अच्छे से इसे 20 से 25 मिनट तक स्लो फ्लेम पर अच्छे से भुना है। देखिए और थोड़े टाइम तक हम भुनेंगे, फिर हमारा हो गया भुनने वाला प्रोसेस डन हो जाएगा। अब हम इसमें चाशनी डाल देंगे। देखिए थोड़े थोड़े करके हम चाशनी को डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप इसे थोड़ा सा थिक बनाना चाहते हैं थिक बना सकते हैं, या फिर इसे थोड़ा थोड़ा गीला टाइप का ही खाते हैं तो वो ऐसे भी बना के एंजॉय कर सकते हैं, बट हम इसे थोड़ा सा थिक बनाएंगे। देखिए देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना दानेदार बना है हमारा suji ka halwa। आप एक बार ज़रूर से इस टाइप से बनाइए। देखिए हम आपको पास से दिखाते हैं। देखिए कितना ज़्यादा टेस्टी बना है ना हमारा suji ka halwa। आप एक बार इस टाइप से बनाएंगे ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब इसमें हम आधा चम्मच और घी डालेंगे। हमें जब भी suji ka halwa बनाते हैं इस स्टेज पे हमें आधा एक चम्मच तक, जिस जैसे क्वांटिटी है सूजी की वैसे हम मतलब हलवे की वैसे यहाँ पे घी डाल सकते हैं। उससे बहुत ही अच्छा घी का फ्लेवर आता है सूजी के हलवे में।
देखिए हमारा हलवा बनकर तैयार है। अब इसमें आप अपने पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने किशमिश डाला है। अगर आप इसमें बादाम, काजू या फिर नारियल डालना चाहते हैं, उसे थोड़ा सा फ्राई कर ले, फिर डालें। और भी ज़्यादा अगर इसे टेस्टी बनाना चाहते हैं तो। और फ्रेंड्स, कोई भी फेस्टिवल में या फिर ऐसे भी जब भी आपको कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप इसे बनाइए, इंजॉय करिए, खुद खाइए, फैमिली को खिलाइए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपको video pasad aaye तो। और ज़्यादा ज़्यादा फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कर दीजिए। अब हम इंजॉय करेंगे ये वाली रेसिपी। अगर आप फ्रेंड्स इस चैनल पर नए हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब करिए और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कर दीजिए। Thanks for watching, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay connected.